आसका रेस्पी आंद्रा का स्पेशल रव इडली स्मूध और इजी एक कप उर्दो का डाल वन्डन डाप कप इडली सुजी नमा कानेवल शोड़ा ये दोनों को अलग अलुग पानी में रखना है ये सुबा पानी में डाल के साम को पीशना है ये भी सुबा पानी में डाल के और एक बातन में ये भी ये पीशना नहीं है पहले ये उर्दु का डाल को पानी डाल के थोड़ा मोटा के पीसके ये पानी में डाल दिया ना इसको पानी आईसे मुट्टी से निकाल के फोर अचीता रखू ये उर्दु को डालू जो पीसता है ना उसी में मिला के राद में रखना है इसी तरह इसी तरह रखना में कल्म रात को प्रिपेर गर के रख दिया आज सुवे बना रहे हैं इसी तरह होता है पिर इसको हम सुवे उठके जब इडली बनाती है उसी टाइम स्वाद कांसार नमग और कानेवल शोड़ा कीबिख दोनों डालके इसको प्रिपेर करके रख दिया अभी इडली बनाएंगे ऐसा बनाना है अभी ऐसा होत्ती इस बनता है सुपह सुपह उठके देखने से एसा पूल जाते पूरा फ्रीज में नहीं रखना है यह बाहर ही रखना है इडली का stand है यह वाला इडली का पर्फन है इडली पीस में डाल के हम स्टीम करेंगे यह पूरा शी तरफ मिला आपके ऐसा चावल से बनता इडली बहुत लोगों वो इतना अच्छा टेस्ट नहीं लगता है यह अमारा अंध्रा में यह सुझी से बनता है बहुत अच्छा स्मूध और टेस्टी भी है कीजी गा इडली बन जाता है पूरा यह सिम्पूल तरीका है बहुत जल्दी बन जाता है स्वांधी की तरह स्मूध है यह स्टैंड को यह बतन में दीरी देरे करके रखना है बस उपर डखन डालना है वालने के बद सर्विंग बावल में ले लेंगे आंध्रा का स्पेशल रवा इडली डिश स्मूध और इजी यह वीडियो आपको आपलोग को पसंद आयेगा यह यूडियो देखने के पहले हमारा चानल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आपके परिवार को और दोस्तों को वीडियो शेर कर दीजिए इसी तरह नया नया वीडियो आपलोग को दिखाते रहेंगे तैंक यू